नमस्कार स्वागत है आप सबका नारटी बीपर दोस्तों हमारे बहुत से दर्सकों ने हमसे पूछा कि क्या सिंगर्स भी फ्लॉप हो सकते हैं? इसका उत्तर सीथे तौर पर हाँ या नामे देना काफी कठिन है लेकिन बालबुड ऐसे तमाम किस्सों से भरा पड़ा है कि जब एक अच्छे से अच्छे गायक को सिर्फ इसलिए सोहरत नहीं हासिल हो पए क्योंकि उनकी आवाज उस दोर के किसी ना किसी नामी सिंगर से मेल खाती थी आज हम आपके सामने एक एक ऐसी ही सक्षियत की कहानी लेकर आये हैं अगर मेरे बोलने में या वीडियो के एडिटिंग में या किसी जानकारी को बताने में कोई गलती हो तो आप कमेंट बाक्स में जरूर बताएगा क्योंकि आप जब भी हमारी गलतियों को बताते हैं तो काफी कुछ सेखने को मिलता है और आगे उसे सुधार करने का भी मौका मिलता है कमेंट बाक्स में आप सभी को जबाब नहीं दे पाता हूँ इसके लिए छमा चाहूँगा आप लोगों से बात करने का काफी मन करता है इसलिए आप से निवेदन करता हूँ कि आप मेरे फेस्बुक पेज अनुराग सूरवनसी से जुड़े हैं जिसे हम लाइब आकर कभी आप लोगों से बात कर पाएं ये कहानी है सुमन कल्यानपूर की ये कुदरत का करिस्मा ही था कि इनकी आवाज हू बहू लता जी से मिलती है अब आप लोगों में से कुछ लोग इन्हें मिमीक्री आर्टिस्ट कहेंगे लेकिन ऐसा नहीं है बचपन से ही इनकी आवाज लता जी से मिलती थी और इसलिए इनकी दसा हिंदी फिल्म संगीत में दो धारी चाकू की तरह रही है अपनी अच्छी आवाज के बावजूस सुमन जी को फिल्मों में सांगीत कारों ने अधिक आउसर इसलिए नहीं दिये क्योंकि उनकी आवाज लता जी से मिलती थी जब बाजार में ओर्जिनल आवाज उपलद हो तो डुबलिकेट को कोई क्यों मौका देने लगे सुमन जी का फिल्मों में आगमन भी ऐसे दौर में हुआ था जब लता जी के खनकते कलदार सिक्के चलते थे कोई संकीतकार लता जी के विरुद सुमन जी से गवाने की हिमाकत कैसे कर सकता था इसलिए सुमन जी चुपचाप हमेशा दूसरी कतार में खड़ी रहकर अपने नियती को दबे होट ता उम्र स्वेकार करती रही उन्हें लता जी का क्लोन बना दिया गया एक समय यचमबी ने 50 प्रेम गीतों के 4 कैसेट जारी किये थे उनमें अधिकतर 7 गाने सुमन जी द्वारा गाये हुए थे किसोर तलत, मन्नाडे, गीता दत, हेमंत कुमार सब उनके पीछे थे कैसेट कबर पर सब के फोटो छापे गए मगर सुमन जी का फोटो एक कैसेट पर भी नहीं था या कुछ उसी तरह की गटना है कि जाईज टिकट के बावजूद बस कंड़क्टर मुसाफिर को सरे रा बस से उतार देता है सुमन जी के पार्स गौयन के करियर में सत्तर के दसक में इन्हें थोड़े बहुत मौके तम मिले जब लता जी और रफी जी के बीच मन मुटा हुआ गीतों की रोयल्टी को लेकर दोनों ने साथ गाना छोड़ दिया था सुमन जी को इस दसक में 170 फिल्मों में गाने का मौका मिला इसी दौर में सुमन जी के उंदा गीत सामने आए जैसे दिल एक मंदिर है अगर तेरी जलवा नुमाई ना होती तुमने पुकारा और हम चले आए अजहून आए बालमा सावन भीता जाए तथा आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर जुबान पर लेकिन बाद में रफील लता जी में समझोता होते ही पुरानी स्थिति लोट आए और आई अब आपको रूबूर कराते हैं इनके निजी जी उन से पुमन जी का जन्म 28 जनूरी 1937 को ढाका में हुआ था पिता बैंक अधिकारी थे 1943 में मुंबई आने पर पढ़ाई तथा संगीत का प्रसिचड यहीं लिया अपने गुरू S1 देव से बाकाईदा संगी सीका इनके गुरू जी ने ही इने मराटी फिल्म सुक्राची चांदनी में पहली बार गाना गवाया किसमत यहां भी दगा दे गई यह गाना फिल्म में सामेल ही नहीं हुआ लेकिन संगीत कार मुंमत सफी ने सुमन को फिल्म मंगू में गाने के आउसर दिया संथा 1904 और सुमन की उम्र थी 17 साथ किसमत ने जपट्टा मारा निर्माता ने संगीत कार को फिल्म के अदबीच में बदल दिया उनके अस्थान पर ओपी नयर को रखा गया ओपी को गीता दट आसा बोसले तता समसात की मोटी आवाज पसंदी उन्हेंने सुमन जी का सिर्फ एक गीत फिल्मे रखा कोई पुकारे धीरे से तुझी इसी साथ सुमन जी ने संगीत कार नौसात के निर्देशन में फिल्म दरवाजा में पांच गीत का कर अपना पैर मजबूती से जमाया व्यापारी रामानंद कल्याणपूर से साधी करने के बाद वह सुमन कल्याणपूर हो गए या बात नहीं है कि सुमन जी को अच्छे संगीत कारों की धुरू पर गाने का मौका नहीं मिला हिमंद कुमार, रोसन, स्डी बर्मन, कल्याणजी, आननजी संकर जय के संग, मदन मोहन, खैयाम, चित्रगुप और लश्मी कांत प्यारे लाल के सुरू के साथ अपने स्वर देने के मौके तो इन्हें कई बार मिले लेकिन तमाम फिल्में B तता C ग्रेट की होने से लुक प्रिता नहीं मिल सकी आज भी सुमन जी द्वारा गाय हुए अनेक गाने जब टीबी या रेडियो पर बच्ते सुनाई देते हैं तो सुरूताओं को यही भ्रम होता है कि यह गाना लता जी का है एक पारखी सुरूता ही लता जी और सुमन जी की आवाज में अंतर पहचान पाता है सुमन जी के अनेक प्राइबेट अल्बम भी जारी हुए है बिदेसों में कई कंसर्ट में भी सामिल हुई है तांसेन अवार्ड, महाराश्ट गुजराश सरकार के अवार्ड के अलावा मत्द प्रतेश के लता अलंकरर अवार्ड से भी इने नवाजा गया है लेकिन इने वो सोहरत नहीं मिल पाए जिसकी ऐसली हकता है लेकिन क्या कर सकते हैं अपनी अपनी किस्मत कभी कभी आपका टैलेंट भी आपके किस्मत के सिक्के को खोटा बना सकता है तो ये वीडियो आपको कैसे लेखी कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छी लेखी हो तो लाइक कीजिए हो सके तो और लोगों से इस वीडियो को सेयर करें इस वीडियो पर अगर आपका रिस्पांस अच्छा रहता है तो आगे भी हम ऐसे ही सिंगर्स की कहानी आप तक लेकर आते रहेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार